शरद पवार ने बताया बीजेपी के साथ क्यों गए थे अजित पवार महराश्ट्र में शिवसेना कॉंग्रेस नसीपी के कटबंदन वाली सरकार बन चुकी है हाला कि तीनों दलों के लिए एक साथ हाना इतना भी आसान नहीं रहा और इसके लिए कई दिनों तक इनके बीच बातचीत का दोर जारी रहा इसी दोरान इनसीपी प्रमुख शरद पवार के भत्तीजे अजित पवार ने अचानक बीजेपी को समर्थन दे दिया था जिसके बाद से महराश्ट्र का सियासी पारा और चड़ गया था वहीं महाघाडी सरकार के सदन में विश्वास मत हासिल करने के कुछ दिनों बाद शरद पवार ने बताया कि किस कारण से अजित पवार ने आखिर कार बीजेपी के साथ जाने का फैसला किया महराश्ट्र बैठक में कॉंग्रेस नेताओं का बरताव खरापता शरद पवार महराश्ट्र में गटबंधन सरकार बनाने के पीछे शरद पवार का ही दिमाग था खुद शरद पवार ने एक इंटर्व्यू में बताया था कि कॉंग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी शिव सेना के साथ जाने को तैयार नहीं थी इंडिया टुड़ी कुद ये इंटर्व्यू में शरद पवार ने पावर शेरिंग टील पर भी असंतोष व्यक्त किया जो उद्धव ठाकरेव सरकार के शपत ग्रहन से पहले कई दोर की बैठकों के बाद तीनों दलों के बीच हुई थी शरद पवार ने कहा, NCP के पास शिवसेना से दो सीटे कम और कॉंग्रेस से दो सीटे ज्यादा है शिवसेना को CM पद मिला और कॉंग्रेस को स्पीकर, मेरी पार्टी को क्या मिला? डिपटी CM के पास कोई अधिकार नहीं होता है वहीं अजित पवार के बीजेपी के साथ जाकर पार्टी से बगावक करने के मामले पर भी शरत पवार ने प्रतिक्रिया दी